नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हम आपके लिए railway ntpc और group d परीक्षा के लिए Crash Course चला रहे हैं। इस Crash Course में दोस्तों हम आपको बताएंगे Reasoning के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जो Clock यानी घड़ी से लिए गए हैं। दोस्तों ये घड़ी का पार्ट टू है, पार्ट वन पहले करा चुका हूं और Reasoning के Crash Course का दोस्तों ये पच्चीसवां वीडियो है। दोस्तों Reasoning की हम आपके लिए बहुत जबरदस्त प्रिपरेशन करा रहे हैं। आप railway एग्जाम में दोस्तों बैठेंगे, आपके 30 में 30 मार्क आएंगे दोस्तों। जैसे जैसे हम पढ़ा रहे हैं वैसे वैसे आप पढ़ते रहिए। और इस Video में दोस्तों हम जितने भी क्वेश्चन शामिल किए हैं सारे प्रीवियस ईयर के पेपर से शामिल किए हैं, सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस Video में हम आपको बहुत ही आसान तरीका भी बताएंगे ताकि आपको पेन उठाने की जरूरत ना पड़े Clock के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए। तो आइए दोस्तों देखते हैं Clock यानी घड़ी का पार्ट टू। देखिएगा ये पार्ट टू का पहला क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे प्रश्न हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं और ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए पेन उठाने की जरूरत नहीं है, बस आप समझ लीजिए, पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए। क्वेश्चन ये कह रहा है दोस्तों, एक घड़ी प्रत्येक दिन पंद्रह मिनट आगे हो जाती है, यदि उसे दोपहर बारह बजे सही सेट करके चलाया जाता है तो प्रातः चार बजे वह क्या समय दिखाएगी। अब क्वेश्चन को थोड़ा सा समझिएगा दोस्तों। क्वेश्चन ये कह रहा है दोस्तों, एक घड़ी प्रत्येक दिन पंद्रह मिनट आगे हो जाती है। प्रत्येक दिन मतलब एक दिन में कितने घंटे होते हैं दोस्तों? चौबीस घंटे होते हैं। और चौबीस घंटे में कितने मिनट आगे हो जा रही है दोस्तों? पंद्रह मिनट आगे हो जा रही है। अब क्या हो रहा है दोस्तों, बारह बजे, दोपहर बारह बजे सही सेट किया जाता है। देखिए, यदि उसे दोपहर बारह बजे सही सेट करके चलाया जाता है और प्रातः चार बजे वह क्या समय दिखाएगी ये पूछ रहा है। तो दोपहर बारह बजे से सुबह चार बजे तक टोटल कितने घंटे होंगे दोस्तों बताइएगा। बारह बजे से लेके, देखिए दोपहर बारह बजे से रात बारह बजे तक बारह घंटे और सुबह चार बजे तक चार घंटे, यानी टोटल कितने घंटे होंगे दोस्तों? सोलह घंटे। तो चौबीस घंटे में क्या हो रही है दोस्तों? पंद्रह मिनट आगे हो रही है। तो सोलह घंटे में ये कितने मिनट आगे होगी, तो कैसे निकालेंगे दोस्तों? देखिएगा चौबीस मिनट, चौ-, देखिए चौबीस घंटे में क्या है पंद्रह मिनट, तो सोलह घंटे में क्या होगा दोस्तों पंद्रह, देखिए ये पंद्रह बटे का चौबीस और गुने क्या करेंगे सोलह। तो देखिए आठ दूना के सोलह, आठ तिरी के चौबीस, तीन पच्चे पंद्रह, पांच दूना के दस, क्या आया दोस्तों दस मिनट। चौबीस घंटे में दोस्तों जब ये पंद्रह मिनट आगे हो रही है तो सोलह घंटे में कितने मिनट आगे होगी दोस्तों? दस मिनट आगे होगी। तो चार बजे में क्या होगा, दस मिनट जोड़ लेंगे तो सुबह प्रातः वो देखिएगा, यानी कि प्रातः हो चार बजे क्या समय दिखाएगी, तो दस मिनट जोड़ देंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा बताइएगा, चार बज के दस मिनट समय दिखाएगी। तो देखिए चार बज के दस मिनट प्रातः किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर डी में है। आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। ये बस दोस्तों हम आपको समझाने के लिए इतना लिखे हैं, इतना पेपर में करने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे ओरल ही कर सकते हैं। 24 घंटे में 15 मिनट, तो 16 मिनट में दोस्तों क्या होगी, 8 घंटे में 5, आठ आठ सोलह, आठ त्रिके चौबीस, यानी सोलह घंटे में क्या होगा दस मिनट। तो ब-, चार बजे में क्या होगा दोस्तों, चार दस, दस मिनट आगे हो जाएगी, चार दस आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आप चाहें तो बिना पेन उठाए सॉल्व कर सकते हैं। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है दोस्तों, इसे आप नोट जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन देखने में क्या होते हैं, कुछ क्वेश्चन बड़े लगते हैं, क्या होते हैं उसका जो भाषा होता है वो लगता है कि बहुत बड़ा है, सॉल्व करने में टाइम लगेगा। बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं एग्जाम में उस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं और उस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं होता है। जैसे यही क्वेश्चन है, देखेंगे तो आपको लगेगा अरे ये तो चार लाइन का क्वेश्चन है, इसमें काफी टाइम लगेगा, लेकिन कुछ भी नहीं है। प्रश्न को पढ़ना जरूरी होता है, पढ़ेंगे तभी सॉल्व करेंगे। प्रश्न को पढ़ के समझने के प्रयास जरूर किया करिए। तो देखिए <clears throat> प्रश्न है दोस्तों, कृष्ण का एक मित्र राम हर रविवार को उससे मिलने आता है। पहली बार वह बारह बज के तीस मिनट यानी कि बारह थर्टी पी एम पर आया, अगली बार वन ट्वेंटी पी एम पर, फिर टू थर्टी यानी दो बज के तीस मिनट पे, और फिर चार बजे, ठीक है चार बजे। देखिए उसके बाद कृष्ण से मिलने के लिए राम कब आया। अब देखिए चार बजे के बाद अब वो कब आया ये पूछ रहे हैं। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन के लिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, आपको बस क्या देखना है, टाइम का गैप देखना है, कितना कितना गैप पे आता है, कितने कितने अंतर पे आता है। तो बारह तीस से क्या आया दोस्तों, पहली बार बारह तीस पे आया, अगली बार क्या आया एक बीस पे। तो यहां से यहां तक कितना टाइम हुआ, बारह तीस में तीस मिनट जोड़ेंगे एक बज जाएगा, फिर बीस, यानी कि तीस बीस पचास, पचास मिनट के अंतर पे दूसरी बार, पहली बार से दूसरी बार में क्या है दोस्तों, पचास मिनट लेट करके आया। अब देखिए एक बीस के बाद कब आया दोस्तों, दो तीस पे, ठीक है। एक बीस से दो तीस कितना होगा बताइए, एक बीस में दोस्तों चालीस मिनट जोड़ेंगे दो हो जाएगा, और तीस मिनट जोड़ेंगे सत्तर मिनट। पहली बार पहली से दूसरी बार में क्या हुआ पचास, दूसरी से तीसरी बार में क्या हुआ दोस्तों सत्तर मिनट बाद आया। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे पहली बार पचास, दूसरी बार ऐसे, पहली से दूसरी के बीच में क्या है पचास मिनट, दूसरी से तीसरी के बीच में <coughs> सॉरी दूसरी से तीसरी के बीच में क्या है सत्तर मिनट। फिर दो तीस से चार पीएम पे देखिए, दो तीस में यानी कि आधा घंटा जोड़ेंगे तीन बज जाएगा, और फिर एक घंटे जोड़ेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा बताइए, चार बज जाएगा। समझ रहे हैं ना। तो यहाँ पे कितने का गैप हो रहा है दोस्तों, टोटल डेढ़ घंटे का, यानी कि नब्बे मिनट का गैप हो रहा है, यहाँ नब्बे हुआ। अब पूछ रहा है अगली बार, यहाँ बोल रहा है, अब यहाँ पे पूछ रहा है उसके बाद कृष्ण मिलने के लिए राम कब आया। अब यहाँ पे देखिएगा, अब आपको क्या करना है, टाइम का गैप देखना है। पचास से सत्तर बीस मिनट का गैप है, सत्तर से नब्बे बीस मिनट का गैप है, तो अब क्या होगा दोस्तों 20 मिनट का हम और गैप लेंगे, तो 90 में 20 जोड़ेंगे तो 110 मिनट का गैप, यानी अगली बार वो दोस्तों कब आएगा राम बताइएगा, कब आया, यानी पूछ रहा है कब आया, तो 110 मिनट बाद, तो 4 पीएम यानी शाम 4 बजे दोस्तों क्या करेंगे आप, एक घंटा 10 मिनट जोड़ेंगे। एक घंटा 10 मिनट जोड़ने का मतलब दोस्तों क्या है बताइए, एक घंटा 10 मिनट जोड़ने का, सॉरी एक, एक सौ, एक सौ दस मिनट, एक घंटा दस नहीं है सॉरी, एक सौ दस मिनट जोड़ने का मतलब क्या है दोस्तों, चार बजे में एक सौ दस मिनट जोड़ेंगे तो साठ मिनट जोड़ेंगे तो पांच बज जाएगा। अब देखिए एक सौ दस मिनट में से जब साठ मिनट घटाएंगे तो पचास होगा, यानी पांच पचास हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों, पांच पचास। अगली बार राम कब आया मिलने दोस्तों, पांच पचास पीएम पे। तो देखिए पांच पचास पीएम किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर डी में है, आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं दोस्तों, 110 मिनट को आप ऐसे कर सकते हैं 120 मिनट, 120 मिनट का मतलब दो घंटा, दो घंटा में 10 मिनट कम कर दीजिए तो चार में दो जोड़ेंगे छह हो जाएगा, छह में दस, 10 मिनट कम कर देंगे तो क्या हो जाएगा पांच पचास, यानी ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं। बस ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए करना क्या है दोस्तों, बस <coughs> सॉरी, बस आपको देखना क्या है, टाइम का गैप देखना है, कितने कितने मिनट का गैप हो रहा है। तो इसमें क्रमशः 20-20 मिनट का गैप लेते हुए आ रहा है। देखिएगा 50 से 70, 70 से 90, 90 से क्या होगा 110, यानी कि 5:50 हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, तीसरा क्वेश्चन बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन कई बार दोस्तों ये एग्जाम में पूछा जा चुका है। ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन को। क्वेश्चन है, यदि किसी घड़ी के अंकों को अंकों को एक को एल से, दो को एम से और आगे भी इसी प्रकार हो तो आठ पर कौन सा अक्षर होगा। तो ऐसे प्रश्नों के लिए सॉल्व करने के लिए आसान तरीका बता रहा हूं, आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, एक घड़ी बना लेना है, ठीक है, बारह तीन छः नौ, ठीक है। अब देखिए एक दो तीन हो गया, चार पाँच, फिर उसके बाद से सात आठ, उसके बाद नौ है, दस ग्यारह। अब देखिए यहाँ पे एक है, ये ये दो है, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, ये आठ, ये नौ, दस, ग्यारह, बारह, यही है ना। अब देखिए एक को क्या बोल रहा है, एल से, तो एक यहाँ पे है एल, दो को एम बोल रहा है, तीन को क्या होगा एन, और ये ओ हो जाएगा, ये पी हो जाएगा, ये क्यू हो जाएगा, ये आर हो जाएगा, ये एस हो जाएगा। आठ पे क्या क्या आ रहा है दोस्तों, एस आ रहा है। पूछ क्या रहा है आठ पर कौन सा अक्षर होगा, तो आठ पर क्या होगा दोस्तों, एस होगा। देखिए एस किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर पहले में है, आपका ऑप्शन नंबर पहला दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। देखिए क्वेश्चन कितना सिंपल रहा, बस करना क्या है दोस्तों, आप ऐसे घड़ी बना लेंगे, तुरंत लिख देंगे। आप चाहें तो उंगलियों पे भी काउंट करके इसको डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं। और ऐसे <coughs> क्या दोस्तों ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको टाइम लगेगा, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, सेकंडों में आंसर आएगा। और इससे क्या होगा दोस्तों, आपको नंबर इंक्रीज करेंगे, पेपर में अच्छे नंबर आएंगे। इसीलिए कहता हूं सारे प्रश्नों को नोट जरूर किया करिए, एग्जाम के टाइम पे प्रैक्टिस के काम आएगा, ठीक है। सभी प्रश्नों को नोट करिए। और एक बात और बता दूं दोस्तों, क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे हैं, समझ में आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए दोस्तों, शेयर भी फटाफट कर दीजिए, फेसबुक व्हाट्सएप टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी रिलेटेड ग्रुप है। और जो नए स्टूडेंट हमसे जरूर जुड़ जाएंगे। दोस्तों आप चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जितनी भी दोस्तों मैं इंपॉर्टेंट वीडियो दूं उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले। दोस्तों अभी हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करा रहे हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो ही समाप्त होंगे, सभी चैप्टर के दोस्तों कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे और सभी चैप्टर से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की हम प्रैक्टिस भी कराएंगे। आपकी दोस्तों हम railway एग्जाम की हंड्रेड परसेंट की प्रिपरेशन करा रहे हैं, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जैसे जैसे दोस्तों हम पढ़ा रहे हैं वैसे वैसे आप पढ़ते रहिए। किसी भी चैप्टर में किसी भी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम होती है नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, उस चैप्टर को हम जरूर कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो अच्छे से पढ़िए, मन लगा के पढ़िए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, चौथा क्वेश्चन हम आपको बता दें दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है दोस्तों? क्योंकि ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं, रिपीटेड प्रश्न है। तो प्रश्न को पहले ध्यान से पढ़िएगा। प्रश्न ये है दोस्तों, एक घड़ी चार बज के तीस मिनट यानी कि साढ़े चार बजे है। एक घड़ी में क्या है दोस्तों, साढ़े चार बजे है। यदि मिनट की सुई पूर्व की ओर है तो घंटे की सुई किस दिशा में होगी? तो ऐसे प्रश्नों के लिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, आप सिंपल क्या करेंगे, एक घड़ी बना लेंगे। सिंपली देखिए घड़ी बनाना है, बारह, ठीक है, तीन छः नौ, एक दो तीन, फिर चार पाँच छः हो गया, सात आठ नौ दस ग्यारह, ठीक है। ये चीज समझ में आ गया। अब देखिए साढ़े चार का मतलब क्या होता है, जो मिनट वाली सुई होगी दोस्तों वो कहाँ होगी, मिनट वाली सुई तीस पे होगी। यहां से समझिएगा इस पॉइंट से, मिनट वाली सुई कहाँ होगी दोस्तों, तीस पे होगी। और साढ़े चार का मतलब दोस्तों क्या होता है बताइएगा, साढ़े चार का मतलब होता है चार और पांच के बीच में। कौन सी सुई होगी दोस्तों, घंटे वाली जो छोटी वाली सुई होगी वो कहाँ होगी दोस्तों, चार और पांच के बीच में होगी। समझ में आ गया। अब देखिए बोला है दोस्तों प्रश्न में, यदि मिनट की सुई पूर्व की ओर है, मिनट की सुई मतलब ये जो ये वाली सुई है, बड़ी वाली सुई जो छह पे है, वो कहाँ है दोस्तों, पूर्व, यानी कि ये दिशा कौन सा है दोस्तों, पूर्व है। तो यहां पूर्व है तो सामने वाला कौन सा होगा दोस्तों, पश्चिम होगा। और ये दाहिने साइड वाला ये क्या होगा दोस्तों, ये उत्तर हो जाएगा। ये नीचे वाला कौन सा हो जाएगा, इस साइड वाला दक्षिण होगा। समझ में आया, ये चीज तो क्लियर है। दिशा वाले जो जब जो चैप्टर बता रहे थे तो दिशा भी बताए थे, दिशा कैसे होता है, ठीक है। यानी कि जब नीचे दोस्तों पूर्व हो गया तो ऊपर क्या होगा, पश्चिम होगा, दाहिने साइड क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा, और बाएं साइड दक्षिण, ठीक है।
इतना समझ में आ गया। अब आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है। मिनट की सुई तो पूर्व की तरफ हो गई, पूछ क्या रहा है दोस्तों, घंटे की सुई किस दिशा में होगी। तो देखिए ये वाला दिशा कौन सा है, उत्तर है, और ये वाला दिशा नीचे वाला कौन सा है, पूर्व है, और इन दोनों के ये बीच में है। ध्यान दीजिएगा, ये साढ़े चार का मतलब होता है दोनों के बीच में, कहने का मतलब है तीन और छह के ये क्या है दोस्तों, बीच में है, पूर्व और उत्तर के बीच में है, यानी ये उत्तर और पूर्व के बीच में है। तो आंसर इसका क्या होगा दोस्तों, ये घंटे वाली सुई किस दिशा में होगी, इसका आंसर होगा उत्तर पूर्व। देखिए उत्तर पूर्व किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में है। आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्या है, उत्तर है दोस्तों, नीचे क्या है, पूरब। तो उत्तर और पूरब के बीच का दिशा क्या होता है, उत्तर पूर्व होता है। तो इसका आंसर क्या होगा, उत्तर पूर्व, यानी ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, सभी प्रश्नों को नोट जरूर किया करिए दोस्तों। क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, समझ में आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक शेयर भी जरूर किया करिए। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और एक बात और बता दूं दोस्तों, टेलीग्राम को आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो। टेलीग्राम का लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। फेसबुक पेज से भी जुड़ जाइएगा। जो नए स्टूडेंट है अभी तक इंस्टाग्राम पे मुझे नहीं फॉलो किए हैं तो इंस्टाग्राम पे SSC maker सर्च करके जरूर फॉलो करिए। और इन सब का लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ। तो चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, हम आपको पहले ही बता दे रहे हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको कोई फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं है, किसी प्रकार की फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, बिना पेन उठाए सेकंडों में आंसर दिया जाता है, मात्र दो से तीन सेकंड में। प्रश्न को एक बार पढ़िएगा, हम आसान तरीका बता रहे हैं। <clears throat> देखिएगा पांचवा प्रश्न है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न है नौ बजकर तीस मिनट पर दोनों सुइयों के बीच कितने अंश का कोण होगा, ये कह रहा है, यानी कितने डिग्री का कोण बनेगा ये बोल रहा है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, ज्यादा कुछ नहीं करना है, एक घड़ी बनाना है। ध्यान दीजिएगा, पिछले पार्ट में दोस्तों ऐसे क्वेश्चन हम आपको बताए थे, ठीक है। एक घड़ी बना लीजिए, ये क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ये तीन, ये छः, ये क्या होगा दोस्तों नौ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बारह, एक दो तीन हो गया, चार पाँच छः हो गया, सात आठ नौ हो गया, दस ग्यारह, ठीक है। अब ये बोल रहा है नौ बजकर तीस मिनट, नौ <coughs> नौ बजकर तीस मिनट, सॉरी देखिएगा, नौ बजकर तीस मिनट का मतलब क्या होगा, जो मिनट वाली सुई होगी दोस्तों कहाँ होगी, मिनट वाली सुई होगी वो क्या होगी, छः पे होगी, और जो घंटे वाली सुई होगी दोस्तों क्या होगी, नौ और दस के बीच में होगी। किसके बीच में दोस्तों, नौ और दस के बीच में होगी, यानी साढ़े नौ की बात हो रहा है, यानी कि ये क्या होगी दोस्तों, यहाँ पे होगी। समझिएगा, थोड़ा सा टेढ़ा दिख रहा होगा लेकिन समझने का प्रयास करिए, यहाँ पे होगी, ठीक है। अब आपको क्या बताए थे दोस्तों, जो यहाँ पे जो गैप होता है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये जो गैप होता है, अगर जो तीन बज रहे हो तो क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एक छोटा सा क्वेश्चन यहाँ पे समझा देता हूँ, कॉन्सेप्ट क्लियर करिएगा।
ये बारह तीन, अगर दोस्तों करेक्ट तीन बजे तो क्या होगा दोस्तों बताइएगा, ये ऊपर वाली जो मिनट वाली सुई होगी बारह पे, घंटे वाली सुई होगी तीन पे, तो इसके अंदर कितने डिग्री का कोण बनेगा, 90 डिग्री का। यानी कि ये जो गैप है दोस्तों कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का। तो यहाँ पे समझिएगा, अगर ये दोस्तों जो घंटे वाली सुई है ये करेक्ट 9 पे होती तो कितने डिग्री का कोण बनता है दोस्तों इसके बीच, 90 डिग्री का। समझिएगा, एक घंटे में जो घंटे वाली सुई होती है कितने डिग्री कोण बनाती है दोस्तों, 30 डिग्री का कोण। तो तीन घंटे में यहाँ गैप कितना है दोस्तों, यहाँ पे समझिएगा, यहाँ मिनट और घंटे में कंफ्यूज ना होइएगा दोस्तों, थोड़ा सा समझिएगा। अगर ये 9 पे होती तो क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे 90 डिग्री का कोण बनता, लेकिन ये साढ़े नौ पे है, आधा घंटा क्या है दोस्तों, ज्यादा है। जब एक घंटे में 30 डिग्री का कोण बन रहा है तो आधे घंटे में क्या होगा दोस्तों, 15 डिग्री का कोण बनेगा। 90 डिग्री दोस्तों ये और 15 डिग्री ये, तो 90 प्लस 15, 90 प्लस 15 का मतलब दोस्तों क्या होता है, 105 डिग्री का। तो साढ़े नौ बजे कितने डिग्री का कोण बनेगा दोस्तों, समझने का प्रयास करिएगा, 105 डिग्री का कोण बनेगा। आंसर क्या होगा दोस्तों, 105 होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। देखिए घड़ी आपको इसलिए बना के समझाया हूं ताकि आप अच्छे तरीके से समझ सकें। जब इसकी ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको घड़ी बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्ट 105 डिग्री आंसर देंगे। तो हम उम्मीद करते हैं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए, और सारे प्रश्नों को नोट जरूर कर लीजिएगा। किसी भी चैप्टर में आपको प्रॉब्लम है, कहीं पे भी प्रॉब्लम होती है तो आप दोस्तों नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, उस प्रॉब्लम को हम दूर जरूर करेंगे। <coughs> दोस्तों अभी थोड़ी सी तबीयत खराब रह रही है, ठीक है, तो अभी हम थोड़े कम क्वेश्चन करा रहे हैं और बोर्ड पे भी नहीं पढ़ा पा रहे हैं, तो इसके लिए सॉरी दोस्तों। हम आपकी पूरी प्रिपरेशन कराएंगे, हंड्रेड परसेंट की प्रिपरेशन कराएंगे, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जैसे ही तबीयत सही होता है हम ज़्यादा से ज़्यादा लंबी से लंबी क्लास लेंगे ताकि आपकी कोर्स ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से कंप्लीट करा सके और प्रैक्टिस भी हम कराएंगे सभी चैप्टर के क्वेश्चन। ठीक है, तो आप टेंशन बिल्कुल भी ना लीजिए, आप मन लगा के प्रिपरेशन करिए, डेली अच्छे से पढ़िए, कहीं पर भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट करके दोस्तों हमें ज़रूर बताइए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।